हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी study? Myself Keshav Krishna, your physics teacher and mentor. आप में से कई सारे बच्चे के मैसेजेज आ रहे हैं कि सर neet 2024 में किस पैटर्न का क्वेश्चन आना है, और जो बच्चे पहली बार neet 2024 में अपीयर होंगे उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, क्योंकि आपको अभी तक कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है नीट का। जब भी कोई चैप्टर आप फिनिश करते हो किसी भी सब्जेक्ट में तो पीवाईक्यू को जरूर सॉल्व करना होता है। मैं भी बच्चे को यही सजेस्ट करता हूँ, किसी भी चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद आप पीवाईक्यू मस्ट सॉल्व कीजिए वहां से। बट जो भी आप पीवाईक्यू में सॉल्व कर रहे हो उससे डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस neet 2024 में आने वाला है। वैसे ये ट्रेंड ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। 2022 में थोड़ा सा एनटीए ने इंप्लीमेंट किया, 2023 में थोड़ा सा और प्रोसीड किया एंड 2024 में फुल फेज में आपके पास ये आने वाला है। तो चलिए मैं डिस्कस करता हूं कि neet 2024 में किस टाइप के न्यू टाइप के क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। सबसे पहला जो सिंपल एमसीक्यू होते हैं आपको पीवाईक्यू में भी देखने को मिलेगा और आप अभी सॉल्व भी कर रहे हो। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि क्या आप assertion reason questions, matching type questions and true false question को प्रैक्टिस कर रहे हो। एसर्शन रीजन में स्टेटमेंट दिया हुआ रहेगा और आपको करेक्ट इनकरेक्ट चूज करना होता है। मैचिंग टाइप में दो साइड में आपको दिए रहेंगे ऑप्शंस, दोनों को मैच करना होता है। ट्रू फॉल्स में स्टेटमेंट को ही बताना होता है कि ये ट्रू है या फॉल्स है। अगर आप इस टाइप के क्वेश्चंस पर चैप्टर पर टॉपिक आप नहीं प्रैक्टिस कर रहे हो तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम आप फेस करने वाले हो neet 2024 के एग्जामिनेशन में, क्योंकि ये न्यू ट्रेंड है, न्यू पैटर्न है एनटीए का, जो कि neet 2024 में भी फॉलो होने वाला है। तो यही मेन बदलाव है। जो बच्चे आप पहली बार अपियर होंगे, प्लीज आप अभी से ये फॉलो करना स्टार्ट कर दो, अभी से ये सॉल्व करना स्टार्ट कर दो। अगर आपके पास कोई भी रिसोर्सेज हैं, assertion reason, match the following, true false question practice करने का, तो अच्छी बात है, आप वहां से प्रैक्टिस कीजिए, अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट कीजिए। अगर आपके पास कोई रिसोर्सेज नहीं है तो भी घबराने की बात नहीं है। मैं ऑलरेडी आप सभी बच्चे के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी का लॉन्च कर चुका हूं। आपको करना क्या है, KSQUARE का ऐप डाउनलोड करना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे दूंगा, वहां से आप KSQUARE का ऐप डाउनलोड कीजिए। और प्ले स्टोर पे जब आप जाओगे, सॉरी स्टोर में जब आप जाओगे तो आपको बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स इन सभी के टॉपिक बाय, चैप्टर बाय जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है ये मिलेगा। यानी अगर आप इसे प्रैक्टिस कर लेते तो आपको और कुछ भी प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसमें कंटेंट इस टाइप से रहता है, टॉपिक वाइज पहले आपको इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चंस मिलेंगे। जैसे कि बायोलॉजी में मैं डिस्कस कर रहा हूँ तो इस चैप्टर में आप देख सकते हो प्लांट किंगडम में पहले टॉपिक वाइज दिए हुए हैं। इसके बाद जैसे ही ये टॉपिक वाइज क्वेश्चंस फिनिश होता है, 7 टॉपिक्स आपके पास है, फिनिश हो गया। एसेसर रीजन का क्वेश्चन दिया रहता है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन अलग से, मैचिंग टाइप क्वेश्चंस अलग से, और कुछ जो एनसीईआरटी के एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस आते हैं केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी में, ये भी आपको करने को मिलेगा। तो मैं यही आपको सजेस्ट करूंगा कि अभी से आप neet 2024 में जिस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे उसको प्रैक्टिस करते रहिए, सो that आपको वहां पे कोई प्रॉब्लम ना हो और आप अपने प्रिपरेशन को बूस्ट कीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Wish you all the best.